ये कहानी तब की है जब मैं सिर्फ एक छोटा बालक था और मैं इस कहानी को अपने लाइफ में कभी नहीं भूल पाऊंगा। उस वक्त मेरी उम्र करीब बारह साल थी। मैं जहां रहता था वो जगह बहुत छोटी थी और ये कोई शहर या गांव नहीं था, ये एक गांव से भी बहुत छोटी जगह थी। खैर, ये जगह बहुत ही अजीब थी जहां पर दो चर्च और एक कब्रिस्तान था। मैं अपने दादाजी के साथ शहर के बाहरी भाग में रहता हूँ। मेरे दादाजी वर्ल्ड फेमस साइकोलॉजिस्ट और फेथ हीलर थे, इसलिए छोटी उम्र में ही अपने परिवार के सदस्यों के साथ कई रहस्यमयी घटनाओं के टच में रहते थे। एक दिन मैंने अपने दोस्त को अपने घर वीकेंड की छुट्टी मनाने के लिए इनवाइट किया। तभी मुझे एक गड्ढे के बारे में पता चला। मेरे घर के ठीक पीछे ही था और ये जगह हमारे लिए कुछ नई खोज करने और समय बिताने के लिए एक नया स्पॉट था। हम सब एक कंट्री में रहने वाले बच्चे थे और हम लोगों को बाहर की चीज़ों और जंगलों में जाकर वहाँ पर खोजबीन करने में बहुत इंटरेस्ट था। मैं हमेशा जंगल से डरा रहता था क्योंकि जंगल में होने वाली हर एक अजीब चीज़ों को मैं बारीकी से महसूस कर सकता था और मैं एज अ यंग मैन जंगल से सारे डर को जड़ से ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था। खैर, मेरा फ्रेंड फ्राइडे को आया था और मैंने उसे नई जगह के बारे में बताया और मैंने उससे कहा कि मैं वहाँ को चेकआउट करना चाहता हूँ। इसलिए हमने अगले दिन सैटरडे को जाने का फैसला किया। अगले दिन मैं और मेरा फ्रेंड सोकर उठे और उस नए स्पॉट पर जाने के लिए तैयार हो गए। हम जंगल से होकर गए और तभी हमें रास्ते में एक लोहे का दरवाज़ा मिला और हमें उस दरवाजे को कूद कर एक तरफ से दूसरे तरफ जाना पड़ा। जब हम दूसरी तरफ पहुंचे तो हम लोगों ने धीरे धीरे उस गड्ढे के पास जाने का फैसला किया। हम लोगों ने इधर उधर देखना शुरू कर दिया था और उस जगह को चेक करने लगे। ये एक बहुत अच्छा दिन था। सूरज पूरी तरह से चमक रहा था और आसमान भी पूरा नीला था। अचानक मेरी नज़र एक पुराने स्लीपिंग बैग पर पड़ी जो इससे पहले वहां पर नहीं था। फिर ये बैग कहाँ से आया? मेरे फ्रेंड ने मुझसे पूछा कि ये क्या है? मैंने कहा कि मुझे नहीं पता। और तो और जब मैं पिछली बार आया था तो ये बैग यहाँ था ही नहीं। फिर अचानक हम दोनों को आभास हुआ कि कुछ भयानक होने वाला है और फिर एक दूसरे को देखने लगे। मैंने एक स्टिक उठाया और धीरे धीरे स्लीपिंग बैग को खोलने के लिए उसके करीब गए और अंदर देखा। हम लोग इस चीज के लिए तैयार नहीं थे। जैसे ही मैंने धीरे से स्लीपिंग बैग को खोला तो मैं और मेरा दोस्त दोनों एक साथ डर से चीख पड़े। हमारे सामने जो पड़ा हुआ था वो खून से लथपथ कुछ कटे हुए मांस के टुकड़े थे। लग तो ऐसा रहा था कि किसी के पेट के इंटेस्टाइन है जिसको बेरहमी से मारकर निकाल लिया गया था। कोई भी इसको देखकर ये नहीं कहेगा कि ये किसी इंसान के बॉडी के मांस नहीं है। हम दोनों लोगों के रोंगटे खड़े हो गए और हमें आभास हुआ कुछ तो जरूर है वहां पर। हम बहुत बुरी तरीके से डर गए थे। हम दोनों जितनी तेजी से भाग सकते थे उतनी तेजी से भागने लगे और फिर मैंने पीछे मुड़कर देखा। जो कुछ मैंने देखा उससे मेरे होश उड़ गए। मैंने देखा कि वो काला खूंखार प्राणी था। पेड़ों की टहनियां भी हमारा पीछा कर रही थी। वो जो कुछ भी था वो सब मेरा पीछा कर रहे थे। हम इतनी तेजी से भागे कि हम दलदल में आकर फंस गए। दलदल कमर तक गहरा था और काफी कीचड़ था उसमें, और हम इस कदर फंस गए कि केवल भगवान ही हमें बचा सकता था। हम किसी तरह घर पहुंच गए और बिल्कुल चुपचाप हो गए, जैसा मानो कुछ हुआ ही नहीं। हमने कुछ पल के लिए इसके बारे में बात ही नहीं की। मैंने अपने दादाजी को ये सारी बातें कभी नहीं बताई, क्योंकि मुझे पता था कि उनको मेरी बातों पर यकीन नहीं होगा। मैं और मेरा फ्रेंड कभी भी उस जंगल में एक साथ वापस नहीं गए, लेकिन जब मैं बड़ा हुआ तो बाद में गया था। मुझे वहां कुछ अजीब चीज होने का आभास हुआ, लेकिन वो जंगल की घटना बहुत ही खतरनाक और रोंगटे खड़ा कर देने वाली थी। जब कभी भी मैं इस घटना के बारे में सोचता हूँ तब मेरे दिमाग में बस यही बात आता है कि आखिर वो कौन था जो हम दोनों का पीछा कर रहा था, और वो खून से लथपथ कटे हुए मांस के टुकड़े कहाँ से आए थे। मैं अभी भी इस बात से हैरान हूँ और उसको नहीं जानता, और शायद आगे भी ये रहस्य रहस्य ही रह जाएगा।